जय माता दी। मैं आचार्य आशीष सेमवाल आपका स्वागत करता हूं Astro Kalganana में। प्रिय दर्शकों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं मेष राशि वालों का सितंबर महीने का राशिफल कैसा रहेगा। मेष राशि वालों का सितंबर का महीना कैरियर की दृष्टि से उन्नति, भाग्य, दाम्पत्य जीवन, रोजगार, व्यवसाय, नौकरी संबंध में, स्वास्थ्य संबंध में, विद्यार्थियों के लिए पठन पाठन को लेकर के, संतान पक्ष को लेकर के, भूमि, भवन, प्रॉपर्टी संबंध में कैसा रहेगा, धन धान्य की दृष्टि से कैसा रहेगा ये सितंबर का महीना। साथ में जो मेष राशि वाले विदेश जाना चाहते हैं या विदेश संबंधी रोजगार व्यवसाय करते हैं या विदेश में रहते हैं, उनके लिए कैसा रहेगा ये सितंबर का महीना। प्रिय दर्शकों, जो राशिफल बताने जा रहा हूँ ये चंद्र राशि के आधार पर, यानी कि आपकी जन्म पत्रिका, जन्म कुंडली की जो राशि बनती है उस राशि के आधार पर। अगर आपको अपनी चंद्र राशि पता नहीं, इस राशिफल को आप अपने प्रचलित नाम राशिफल पर घटित कर सकते हैं। समझने के लिए यहाँ पे मैंने कुंडली का निर्माण किया है, जहां पर एक अंक लिखा वो आपकी राशि मेष राशि है और आपकी राशि के स्वामी बनते हैं मंगल ग्रह, जो आपकी राशि तृतीय भाव जहां पर तीन अंक लिखा वो पराक्रम भाव है, इस भाव में विराजमान है। साथ में आपके द्वितीय भाव में जहां पर दो अंक लिखा वहां पर देव गुरु बृहस्पति विराजमान है। आपके लाभ भवन में एकादश में जहां पर ग्यारह अंक लिखा वहां पर शनि ग्रह विराजमान है। आपके द्वादश भाव में जहां बारह अंक लिखा वहां पर राहु ग्रह विराजमान है। और आपके छठे भाव में जहां पर छह अंक लिखा वहां पर केतु और शुक्र ग्रह विराजमान है। आपके पंचम में जहां पर पांच अंक लिखा हुआ है वो आपका पंचम भवन, यहाँ पर सूर्य ग्रह विराजमान है। और आपके सुख भवन में जहां पर चार अंक लिखा पर बुध ग्रह विराजमान है। मास में तीन ग्रहों का परिवर्तन होगा। बुध दो बार परिवर्तन करेंगे, एक तो चार तारीख को परिवर्तन करेंगे, वो सिंह राशि में चले जाएं। उसके बाद तेईस तारीख को बुध ग्रह अपनी राशि कन्या राशि में छठे भाव में चले जाएंगे। शुक्र ग्रह का परिवर्तन अठारह सितंबर को होगा। शुक्र ग्रह कन्या राशि छठे भाव से आपके सप्तम भाव में अपनी राशि तुला राशि में शुक्र ग्रह चले जाएंगे। और सोलह सितंबर को सूर्य ग्रह आपके पंचम से निकल करके छठे भाव में चले यानी कन्या राशि में चले जाएंगे। ये तीनों ग्रह जो है परिवर्तन करेंगे महीने में। प्रिय दर्शक, सबसे अच्छी बात आपके लिए ये बन रही है कि पंचमेश सूर्य ग्रह आपके पंचम भाव में है, तो ये भाव जो है ज्ञान का है और संतान का है, भावनाओं का, प्रेम अफेयर लव लाइफ भी यहीं से विचार किया जाता है, भावनाओं का विचार भी यहीं से किया जाता है। तो ये आपके लिए बहुत अच्छी बात है। अध्ययन के लिए बहुत अच्छे, अच्छा योग बनेगा, विद्यार्थियों के पठन पाठन के लिए बहुत अच्छा है, उच्च शिक्षा के लिए बहुत बढ़िया है और संतान पक्ष के लिए बहुत अच्छी शुभ संकेत हैं, संतान का योग बनेगा। साथ में प्रेम अफेयर लव लाइफ वालों के लिए भी अच्छा है, लेकिन थोड़ा आपके अंदर थोड़ा ईगो रह सकता है, क्योंकि ज्ञान भवन में अपने ही राशि में सूर्य ग्रह बैठे हुए हैं, क्योंकि काल पुरुष की कुंडली भी यही बनती है और पंचम के जो मालिक बनते हैं वो वही सूर्य ग्रह बनते हैं। तो सूर्य ग्रह आपके पंचम में बैठ करके थोड़ा आपको ईगो भी दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पर बैठ करके विद्यार्थियों के लिए पठन पाठन के लिए बहुत अच्छा है। आपकी अध्ययन में रुचि बढ़ेगी, अपने अंदर की जो कमियां हैं उन कमियों को आप दूर करेंगे। दूसरा जो योग बना हुआ, आपके राशि के मालिक जो हैं मंगल ग्रह तृतीय भाव पराक्रम भाव में आए हैं, तो यहाँ पर बहुत अच्छा परिणाम मंगल ग्रह देते हैं। तृतीय के मंगल, छठे के मंगल, दसम के मंगल बहुत अच्छा परिणाम देते हैं। यहाँ पर मंगल ग्रह पराक्रम में बैठकर ये उपचय भाव है, यहाँ पर मेहनत बहुत ज्यादा कराने वाले हैं और आपके मेहनत से ही आपका भाग्य बनेगा, क्योंकि मंगल की दृष्टि जो सप्तम दृष्टि भाग्य बने पड़ेगी, अष्टम दृष्टि आपके करियर भवन पर पड़ेगी और चौथी दृष्टि मंगल की छठे भाव पर पड़ेगी। तो पैसा आपने कतई भी नहीं फंसाना है, आपने किसी को कर्जा देना है तो सोच समझ करके कर्जा देना है आपने, और खर्चा भी इस माह में बहुत अधिक होने वाला है, इसलिए धन धान्य के लिए भी अच्छा महीना है, लेकिन आपने सर्वप्रथम खर्चा जो है सोच समझ करके ही करना है और अपना पैसा फंसाना नहीं है। भाग्य के लिए मंगल का योग बहुत अच्छा बना है, भाग्य का साथ मिलेगा, जो मेहनत करेंगे उसमें आपका परिश्रम जो है, भाग्य और परिश्रम आपका साथ देगा, आपके लिए बहुत अच्छा आत्मविश्वास आपका बढ़ेगा। पराक्रम के मंगल जो है आपको अधिक मेहनत करवाएंगे, लेकिन हल्की फुल्की आपको स्वास्थ्य को लेकर के परेशानियां इस महीने रह सकती हैं। तो मांसपेशियों में खिंचाव हो सकता है और आपको क्रोध अधिक आ सकता है और स्वास्थ्य को लेकर जैसे डायबिटीज इत्यादि की भी आपको समस्या हो सकती है। छठे के शुक्र भी हैं, बारहवें के राहु भी हैं और रक्त विकार की समस्याएं, थोड़ा क्रोध इत्यादि ज्यादा आएगा। अगर आप अधिक मेहनत नहीं करेंगे, हाथ पे हाथ धरे बैठे रहेंगे तो कहीं ना कहीं घर के अंदर आपके क्रोध के कारण से कलेश बन सकता है। लेकिन आपका ये जो समय है, आपके पुराने जो भी काम छूटे पड़े हुए हैं उन कामों को करने का, क्यों पराक्रम भाव में जब मंगल आएंगे तो अधिक आपके अंदर ताकत, आत्मविश्वास आपके अंदर बढ़ेगा। तो आपने पुराने जितने भी काम हैं, आपके निपटाने वाले काम हैं, वो काम आप इस महीने करिए तो आपके लिए स्वास्थ्य में भी कोई परेशानियां नहीं आएंगी। और शनि ग्रह आपके एकादश में पहले से बैठे हुए हैं, तो आप उनके लाभ के लिए शनि ने यहाँ पर बहुत अच्छा अवसर आपको दे ही रहे हैं, क्योंकि लेकिन शनि की जो दृष्टि आपकी राशि पर है उस कारण से थोड़ा से आपको हल्की फुल्की परेशानियां स्वास्थ्य को लेकर रह सकती हैं। शनि की दृष्टि पंचम भाव पर भी है और आपके अष्टम भाव पर भी शनि की दृष्टि यहाँ से, तो इसलिए लाभ के लिए तो बढ़िया है, लेकिन स्वास्थ्य को लेकर के शनि हल्की फुल्की दिक्कतें करेंगे। तो शनि के उपाय, मंगल के उपाय, आपने शनिवार के दिन हनुमान जी के दर्शन करना है, तेल का दान देना है और मंगलवार के दिन लाल वस्तुओं का दान करेंगे, हनुमान जी के दर्शन करेंगे, तो ये दोनों प्रॉब्लम आपको कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत अच्छी शुभ संकेत बनेंगे। जो, जो भी आपको परेशानियां रहेंगी तो दान देने से वो परेशानियां कम हो जाएंगी आपकी। और साथ में बारहवें राहु हैं तो खर्चे बहुत ज्यादा बनाने बढ़ेंगे आपके, दवाइयों पे भी खर्चे हो सकते हैं। अनावश्यक खर्चों को रोकने के लिए आपने बुधवार के दिन गणेश की उपासना करें। गणेश जी को आप दुर्वा चढ़ा करके 108 नाम ले, ओम गंग गणपतये नमः, गणेश जी को दुर्वा चढ़ाएं।
ओम गंग गणपति नमः, गणेश जी को दुर्बा चढ़ाने से कहीं ना कहीं जो स्वास्थ्य में भी परेशानी है, खर्चे अधिक हो रही हैं, बेवजह परेशानियां आ रही हैं, उलझने आ रही हैं परिवारों में, वो उलझने भी समाप्त होंगी। देवगुरु बृहस्पति आपके धन भाव में बैठे हैं, कहीं ना कहीं जो भी तनाव होगा, पारिवारिक जो भी तनाव हो, तनाव को समाप्त करने में देवगुरु बृहस्पति आपका साथ देंगे। ज्ञान का सही प्रयोग आप करेंगे और साथ में देवगुरु बृहस्पति यहाँ से बैठ करके आपके छठे भवन को भी देखते हैं। अर्थ त्रिकोण में बैठे हुए हैं तो कहीं ना कहीं धन संपदा की कोई परेशानी होने वाली नहीं है आपको। पैसा आपके पास आएगा, आय के आपके, आपके अवसर बनेंगे। नौकरी कैरियर के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की नवम दृष्टि जो है आपके कैरियर भवन पर है और मंगल की भी आपके राशि के स्वामी की दृष्टि भी आपके कैरियर भवन में है, तो कैरियर में कोई भी परेशानी नहीं आने वाली। आप परिवर्तन करना चाहते हैं तो परिवर्तन कर सकते हैं, नौकरी में दूसरी जगह जाना चाहते हैं जा सकते हैं, लेकिन यह है आपका मान सम्मान प्रतिष्ठा जो भी आपको लगता है कि थोड़ा बहुत दिक्कतें थी, वो दिक्कतें आपकी मान प्रतिष्ठा आपको प्राप्त होगी। आपका किया हुआ कार्य सराहनीय होगा और जनता से जुड़े हुए जितने भी काम हो उनमें भी आपको लाभ मिलेगा। दाम्पत्य जीवन में हल्की फुल्की नोक झोंक हो सकती है, दाम्पत्य जीवन में हल्की फुल्की नोक झोंक हो सकती है, लेकिन जब शुक्र ग्रह 18 तारीख के बाद, 18 सितंबर के बाद आपके सप्तम में आ जाएंगे तो दाम्पत्य जीवन में, रोजगार में जो भी हल्की फुल्की परेशानियां होंगी वो समाप्त हो जाएंगी। यहाँ पर आके शुक्र ग्रह राजयोग का निर्माण करेंगे, मालव्य नामक राजयोग का निर्माण करेंगे, तो दाम्पत्य जीवन में परेशानी, वो परेशानी कहीं दूर होंगी। प्रेम लव लाइफ में जो भी परेशानियां वो दूर होंगी। साथ में व्यापार आपका बहुत अच्छा चलेगा। स्वास्थ्य को लेकर इस महीने थोड़ा बहुत दिक्कतें दिख रही हैं और सरकारी क्षेत्रों में, सरकारी विभागों में अगर आपके कोई काम है रुके पड़े हुए हैं या आपने कोई पेपर देने हैं सरकारी विभाग संबंध में, तो सूर्य आपके पंचम में बहुत अच्छा अवसर आपको दे रहे हैं। साथ में छठे में भी जाएंगे तो वहां भी कोई दिक्कत, छठे के सूर्य बहुत अच्छे माने जाते हैं। यहाँ पर दोनों अवस्था में आप सरकार से जुड़े हुए जितने भी रोजगार व्यवसाय करते हैं वहां आपको लाभ होने वाला है। प्रॉपर्टी संबंध में भी कोई दिक्कतें नहीं है, प्रॉपर्टी का लाभ, वाहन का लाभ ये आपको दिखेगा ही दिखेगा। लेकिन एनर्जी आपके अंदर बहुत ज्यादा रहने वाली है। पराक्रम में मंगल बैठे हुए हैं। जो विदेश में रहते हैं उनके लिए मैं बता दूं, राहु आपके विदेश भावों में बैठे हुए हैं, तो कहीं ना कहीं हल्की फुल्की नोक झोंक होने की बातें हैं। और मेष राशि वालों के लिए थोड़ा कोर्ट कचहरी के योग तो काफी समय से बने हुए, जब से राहु बारहवें भवन में आए हैं तो नोक झोंक, पारिवारिक नोक झोंक, मित्रों के साथ नोक झोंक कहीं भी है, कुछ चल चल ही रहा है आपके साथ। इसलिए आपने बुध बुधवार के दिन गणेश जी भगवान को जो मैंने उपाय बताया वो करते रहे। विदेश में रहने वाले जो लोग हैं वो भी करते रहे। वैसे धन धान्य की वहां पे भी कोई परेशानी नहीं होगी। आप वाद विवाद जितना बचेंगे मेष राशि वाले, क्रोध को आप पिएंगे, क्योंकि मेष राशि के अंदर बहुत ज्यादा क्रोध भी रहता है। और अगर आप अपना संयम नहीं खोएंगे तो कहीं ना कहीं कहीं भी आपको परेशानी नहीं होने वाली, वाद विवाद रुकेंगे, आपके परेशानियां दूर होंगी। धन धान्य के लिए बढ़िया है, विदेश जाने के लिए ये बढ़िया समय है। तो शुक्र जो छठे भाव में वायु यात्रा करवाएंगे और वे सप्तम में भी चले जाएंगे तो कोई परेशानी नहीं रहने वाली है। वायु यात्राएं होंगी, यात्राएं में इस राशि वाले करें, धन धान्य के लिए, कैरियर के लिए बहुत अच्छा महीना है। प्रिय दर्शकों, उपाय मैंने आपको बता दिए। अगर आप अपनी जन्म पत्रिका, जन्म कुंडली दिखाना चाहते हैं या बनवाना चाहते हैं, नीचे अपॉइंटमेंट नंबर चल रहे, इन नंबर पे आप संपर्क करके अपनी जन्म पत्रिका अध्ययन करा सकते हैं। अभी के लिए मुझे अनुमति दीजिए। नमस्कार, जय माता दी।